दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे और आपके YouTube channel GK tips by Mahendra Bugaliya पर। आज अपन इस क्लास के अंदर जो राजस्थान के प्रमुख खिलाड़ी हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। मैंने आपको पिछले छः महीने का current affairs दे दिया है, दिसंबर का, जनवरी का, नवंबर का, अक्टूबर का, अगस्त का, सितंबर का, पिछले छः महीनों का current affairs मैंने आपको अपनी इस यूट्यूब चैनल पर दे दिया है। तो इस यूट्यूब चैनल पर एक प्लेलिस्ट सेक्शन बनी हुई है, उस प्लेलिस्ट सेक्शन पर जैसे ही जाओगे वहाँ पर एक current affairs के नाम से प्लेलिस्ट है, उसके अंदर आपको सारी क्लासेस एक जगह मिल जाएगी। अब उसके बाद कुछ बच्चों की मांग थी कि सर हमें प्रमुख खिलाड़ी एक जगह बता दो, तो उसी सरणी के अंदर राजस्थान के जो प्रमुख खिलाड़ी है उन सब की मैंने एक लिस्ट तैयार की, एक पीडीएफ तैयार की है, जिसको भी मैं कुछ मिनटों में आपको बता दूंगा। और इसमें राजस्थान के प्रमुख जो जो खिलाड़ी हैं किस खेल से संबंधित है और कहाँ से हैं और उन, उनको कौन कौन से पदक मिल चुके हैं, सारी डिटेल में चर्चा अपन यहाँ पर इस वीडियो के अंदर अपन करेंगे। इस क्लास के अंदर मैं आपको बता दूंगा। अगर आप GK tips by Mahendra Bugaliya family पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें जिससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा, और बेल वाला आइकन को दबा लेना जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। चलिए आज की क्लास को अपन विधिवत रूप से शुरुआत करते हैं। आज की क्लास में क्या है, राजस्थान के प्रमुख खिलाड़ी कौन कौन से हैं, क्या क्या मैं बता देता हूँ। जिन बच्चों का एग्जाम है आगे, जिसका Reet का एग्जाम है, LDC का एग्जाम, LDC High court हो गया, EO हो गया, कोई सा भी एग्जाम है, आरएस, वीडियो, पटवार, ग्राम सेवक, फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड, जिसमें राजस्थान का current affairs आएगा उसमें ये इंपॉर्टेंट ही बनता है। स्पोर्ट में से एक दो क्वेश्चन पक्के आते हैं और इसमें से अपना क्वेश्चन छप जाएगा, जो स्पोर्ट वाला क्वेश्चन है वो इसमें से छप जाएगा आपके, ठीक है। अवनी लेखरा, आपको पता है अवनी लेखरा के बारे में आप जानते हो क्योंकि ये एक चर्चित मुद्दा रहता है राजस्थान के अंदर, अवनी लेखरा पिछले कुछ सालों से, ठीक है। अवनी लेखरा का खेल क्या है, तो ये महिला निशानेबाज है और जयपुर से हैं। अवनी लेखरा जयपुर से हैं और महिला निशानेबाज है, ठीक है। टोक्यो पैरालंपिक खेल 2020 में दो पदक, एक स्वर्ण पदक और एक कांस्य पदक जीता था। जब टोक्यो पैरालंपिक खेल हुए थे 2020 के अंदर तो उन्होंने दो पदक जीते थे, एक स्वर्ण पदक जीता था और एक कांस्य पदक जीता था। महिला निशानेबाज है, जयपुर से हैं, अवनी लेखरा इनका नाम है। टो, टोक्यो पैरालंपिक में समापन समारोह में ध्वजवाहक थी। आपसे पूछ सकते हैं जो टोक्यो में पैरालंपिक हुए थे उसके अंदर समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन थी, तो अवनी लेखरा थी। आगे क्या है, पैरा ओलंपिक अवार्ड 2021 में बेस्ट फीमेल डेब्यू अवार्ड था, ठीक है। पैरा ओलंपिक अवार्ड 2021 में बेस्ट फीमेल डेब्यू अवार्ड किसको दिया गया था, तो अवनी लेखरा को दिया गया था। अवनी लेखरा को कौन कौन से अवार्ड दिए गए, सारे इस लिस्ट के अंदर है। पैरा ओलंपिक खेल में दो पदक जीतने वाली भारत की पहली पैरा ओलंपिक महिला निशानेबाज है। पैरा ओलंपिक खेल के अंदर दो पदक जीतने वाली भारत की पहली पैरा ओलंपिक महिला निशानेबाज आपसे पूछे तो आप अवनी लेखरा बताओगे। पैरा वर्ल्ड कप फ्रांस 2022 में दो स्वर्ण पदक जीते थे। जब पैरा वर्ल्ड कप फ्रांस 2022 के अंदर जब पैरा वर्ल्ड कप हुआ था फ्रांस के अंदर, तो वहां पर भी इन्होंने दो स्वर्ण पदक जीते थे। इसके आगे क्या है, पैरा वर्ल्ड कप 2022 के अंदर 10 metre air rifle S H first में दो सौ पचास पॉइंट छह अंकों के साथ विश्व रिकॉर्ड बनाया था। ये भी एक इंपॉर्टेंट है, इनकी जो रेंज है वो पूछी जाती है एयर राइफल की, तो आपको ध्यान रखना है दस मीटर एयर राइफल के अंदर एस एच फर्स्ट के अंदर दो सौ पचास पॉइंट छह अंकों के साथ world record para world cup 2022 के अंदर अवनी लेखरा ने बनाया था। पद्मश्री अवार्ड मिल चुका है 2022 के अंदर, आप जानते हैं उनको पद्मश्री अवार्ड मिला है 2022 के अंदर, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 से इन्हें नवाजा गया है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की ब्रांड एम्बेसडर है, ये भी एक इंपॉर्टेंट लाइन बनती है इसके अंदर कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ योजना की ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो उनकी ब्रांड एम्बेसडर है अवनी लेखरा। अवनी लेखरा को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार मिला हुआ है 2021 का, और इन्हें पद्मश्री अवार्ड 2022 से भी सम्मानित किया गया है, क्योंकि उन्होंने पैरा वर्ल्ड कप 2022 के अंदर 10 metre air rifle S H first में दो सौ पचास पॉइंट छह अंकों के साथ वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था, और पैरा वर्ल्ड कप जो फ्रांस के अंदर हुआ था उसके अंदर दो स्वर्ण पदक भी जीते थे। तो आपको अवनी लेखरा के बारे में ये डिटेल याद करने की आप कोशिश करना। इसके बाद में अगला खिलाड़ी है राजस्थान का देवेंद्र झाझड़िया। आप जानते हो देवेंद्र झाझड़िया को चूरू जिले के हैं और प्रसिद्ध पैरा खिलाड़ी है, जेवेलियन थ्रो के खिलाड़ी है। देवेंद्र झाझड़िया का अगर आपसे खेल पूछा जाए तो आप बताओगे जेवेलियन थ्रो और कहां से रिलेटेड रखते हैं, तो चूरू से। चूरू जिले के प्रसिद्ध पैरा खिलाड़ी जेवेलियन थ्रो है, थ्रो के खिलाड़ी है देवेंद्र झाझड़िया। पैरा ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय खिलाड़ी, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है कि पैरा ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन है, तो वह है देवेंद्र झाझड़िया। चूरू वाले देवेंद्र झाझड़िया जो जेवेलिन थ्रो के खिलाड़ी और पैरा ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय खिलाड़ी है। टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 में एफ फिफ्टी सिक्स कैटेगरी में रजत पदक जीता था, ये भी आपको ध्यान रखना है। जब टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 हुए तो उनकी कैटेगरी आपको ध्यान में रखनी है, एफ फोर्टी सिक्स, एफ छियालीस कैटेगरी के अंदर इन्होंने रजत पदक जीता था। अगला क्या है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2017 इनको मिला है, ठीक है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2017 किनको मिला है, देवेंद्र झाझड़िया जी को मिला है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2021 भी इन्हें दिया गया, तो 2017 और 2021 दो इनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड मिल चुके हैं देवेंद्र झाझड़िया जी को। पद्म भूषण अवार्ड मिला है 2022 के अंदर, पद्म जो पद्म भूषण अवार्ड है 2022 उससे इनको नवाजा गया है, ठीक है। राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग के ब्रांड एम्बेसडर, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की तो अवनी लेखरा थी, और राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग के ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो वो है देवेंद्र झाझड़िया जो चूरू से आते हैं और जेवेलिन थ्रो के खिलाड़ी हैं। पद्मश्री पुरस्कार 2012 से इनको नवाजा गया है। 2022 के वर्ल्ड एथलेटिक्स ग्रांड फिक्स जो मोरक्को में हुआ था उसमें उन्होंने रजत पदक जीता था, और मैंने इसको करंट अफेयर में भी आपको करवा रखा है, मैंने करंट अफेयर में भी इस चीज़ को आपको अच्छे से करवा रखा है, और मैंने वहां पर आपको बताया भी था कि जो 2022 के अंदर वर्ल्ड एथलेटिक्स ग्रांड फिक्स जो मोरक्को के अंदर हुए थे वहां पर रजत पदक जीता है देवेंद्र झाझड़िया ने। आगे क्या है, जो मेवाड़ फाउंडेशन का जो अरावली सम्मान है उन ये भी उनको मिल चुका है। मेवाड़ फाउंडेशन का अरावली सम्मान भी इनको मिल चुका है। 2004 के अंदर इनको अर्जुन अवार्ड दिया गया था।
वर्ष 2004 में देवेंद्र झाझड़िया जी को अर्जुन अवार्ड दिया गया था। महाराणा प्रताप पुरस्कार 2003-4 में दिया गया। तो इनको इतने पुरस्कार दे रखे हैं। Reet वाले बच्चे अगर कहीं ऐसा लग जाए कि आप टप्पा मारने की स्थिति में आगे हो और अगर ऐसे सम्मान दे रखे हो और किसी पुरुष का नाम दे रखा हो राजस्थान में खिलाड़ियों में से, तो आप देवेंद्र झाझड़िया कर सकते हो। उस स्थिति में सही होने की संभावनाएं ज्यादा रहेगी। बस इसको गलत वे में मत लेना, गलत कमेंट मत करना, बस जस्ट जोक सपाट कर देना। आगे चलते हैं, आगे क्या है, मिताली राज प्रसिद्ध महिला क्रिकेटर है। मिताली राज को आप अच्छे से जानते हो। मिताली राज जो लड़कियां हैं वो विराट कोहली को जानती है, वैसे लड़कियां इसको जानते हैं। मिताली राज जो प्रसिद्ध महिला क्रिकेटर है, ठीक है। जन्म कब हुआ था इनका, तो उन्नीस सौ बयासी में जोधपुर के खिलाड़ी हैं मिताली राज, ठीक है। मिताली राज प्रसिद्ध महिला क्रिकेटर है। उन्नीस सौ बयासी में इनका जन्म जोधपुर में हुआ था। एक प्रिया पूनिया के बारे में ध्यान रखना, पूछा जा सकता है, प्रिया पूनिया भी क्रिकेट से संबंधित है, ठीक है। राजस्थान की ही खिलाड़ी है प्रिया पूनिया, ठीक है, ध्यान रखना है। मिताली राज प्रसिद्ध महिला क्रिकेटर हैं, उनका जन्म उन्नीस सौ, अब इनकी उपलब्धियां पढ़ना। मिताली राज जैसे क्रिकेट के अंदर अभी विराट कोहली है, वैसे उस टाइम पर मिताली राज थी, ठीक है। मिताली राज का आप रिकॉर्ड पढ़ना, दस हजार से अधिक रन बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर है। दस हजार से अधिक रन बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर है मिताली राज, ठीक है। टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला, टेस्ट क्रिकेट के अंदर दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला भी मिताली राज है। छह विश्व कप खेलने वाली एकमात्र महिला क्रिकेटर, एकमात्र महिला क्रिकेटर है जिसने आज तक छह विश्व कप खेले हैं। डेब्यू मैच में आयरलैंड के खिलाफ उन्नीस सौ निन्यानवे में इन्होंने शतक मारा था। जून 2022 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की थी जून 2022 में, इसीलिए ये भी हाल ही में मुद्दे में चल रही है, चर्चित चल रही है। जून 2022 में इन्होंने अपना जो रिटायरमेंट है वो लिया था। 2004 में इनको अर्जुन पुरस्कार मिला हुआ है। पद्मश्री पुरस्कार इनको 2005 में मिला था। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार इनको 2021 के अंदर, तो 2021 के अंदर मेजर ध्यानचंद खेल पुरस्कार भी मिल चुका है। पद्मश्री से इनको 2005 में नवाजा गया है। अर्जुन पुरस्कार इनको 2004 में मिला है। मिताली राज पर हाल ही में फिल्म बनी है जिसका नाम है शाबाश मिट्ठू। तो आपसे पूछ सकते हैं जो शाबाश मिट्ठू फिल्म है वो किस भारतीय खिलाड़ी पर या किस राजस्थानी खिलाड़ी पर बनी हुई है, तो आपको ध्यान रखना है मिताली राज पर बनी हुई है शाबाश मिट्टू। मिताली राज का किरदार किसने निभाया, तो तापसी पन्नू ने इसमें मिताली राज का जो कैरेक्टर है वो। जो कृष्णा पूनिया है अपने कहाँ से हैं? कृष्णा पूनिया राजगढ़ चूरू से हैं और ये डिस्क थ्रो के खिलाड़ी है, ठीक है। तो कृष्णा पूनिया को आप ध्यान रखना है, राजगढ़ चूरू से हैं और डिस्क थ्रो के खिलाड़ी हैं। 14 फरवरी 2022 को राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद की अध्यक्ष बनाया गया था इनको। तो अभी हाल ही में 14 फरवरी 2022 को राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद का अध्यक्ष बनाया गया था कृष्णा पूनिया को, जो राज-, राजगढ़ चूरू से हैं और डिस्क थ्रो के खिलाड़ी है। वर्तमान में ये सादुलपुर जो विधानसभा सीट है वहां से कांग्रेस के विधायक है। वर्तमान से सादुलपुर जो विधानसभा सीट है वहां से कांग्रेस के विधायक हैं। 14 फरवरी 2022 को राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद की अध्यक्ष इनको बनाया गया था और कृष्णा पूनिया राजगढ़ चूरू से हैं, डिस्क थ्रो के खिलाड़ी है। इनको कौन कौन से प्रमुख पुरस्कार मिल चुके हैं उनको मैं बता देता हूँ, एक बार ध्यान रखना।
अर्जुन पुरस्कार 2009-10 में इनको मिला था। पद्मश्री सम्मान वर्ष इनको 2011 में 2011 में इनको पद्मश्री मिला था। अर्जुन पुरस्कार वर्ष 2009-10 में मिला था। महाराणा प्रताप पुरस्कार इनको मिल चुका है और अरावली सम्मान इनको मिल चुका है। तो इनको मुख्यतः चार प्रमुख ये पुरस्कार मिल चुके हैं, जिसमें अर्जुन पुरस्कार 2009-10 में मिला था, पद्मश्री सम्मान वर्ष 2011 में और महाराणा प्रताप पुरस्कार और अरावली सम्मान उनको मिल चुका है। आगे ध्यान रखना, आगे क्या अगले खिलाड़ी हैं कृष्णा नागर। कृष्णा नागर जो जयपुर से हैं और बैडमिंटन से संबंधित है। कृष्णा नागर का एक बार सवाल भी आ चुका है, तो अब ध्यान रखना, कृष्णा नागर है वो बैडमिंटन के खिलाड़ी है, जयपुर जिले के बैडमिंटन के खिलाड़ी है। ये टोक्यो पैरा ओलंपिक खेल में एस एच सिक्स स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता इन्होंने। जब टोक्यो पैरा ओलंपिक हुए थे उनमें एस एच सिक्स स्पर्धा के अंदर इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। स्पेनिश पैरा बैडमिंटन 2022 में दो स्वर्ण पदक जीते हैं। स्पेनिश पैरा बैडमिंटन 2022 के अंदर दो स्वर्ण पदक जीते हैं। टोक्यो पैरा ओलंपिक खेल के अंदर एस एच सिक्स के अंदर इन्होंने एक स्वर्ण पदक जीता है। जयपुर जिले से बैडमिंटन के खिलाड़ी है कृष्णा नागर। आपको ये इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है कि कृष्णा नागर बैडमिंटन से संबंधित है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 में इनको मिला था, तो कृष्णा नागर जयपुर जिला बैडमिंटन के खिलाड़ी और मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 में इनको मिला है। सुंदर सिंह गुर्जर जो करौली के सुंदर सिंह गुर्जर है, उनको टोक्यो पैरालंपिक 2020 में कौन सा पदक हासिल किया था? तो कांस्य पदक हासिल किया था। ध्यान रखना है, सुंदर सिंह गुर्जर जो करौली से हैं, उन्होंने टोक्यो पैरालंपिक 2020 के अंदर कांस्य पदक जीता था। राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक 2022 की मशाल मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किसे सौंपी थी? तो मंजू बाला को, जो हैमर थ्रो के खिलाड़ी मंजू बाला है उनको, और तीरंदाज रजत चौहान को। तो दोनों के खेल ध्यान रखना, रजत चौहान है वो तीरंदाजी के खिलाड़ी हैं और मंजू बाला वो हैमर थ्रो के खिलाड़ी है। इन दोनों को राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक 2022 हुए थे, उनकी मशाल मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इनको सौंपी थी, जिसमें मंजू बाला हैमर थ्रो के खिलाड़ी है और रजत चौहान तीरंदाज है। दोनों की खेल ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। तीरंदाज लिम्बाराम का संबंध किस किस जिले से है? तो उदयपुर से। तो लिम्बाराम है वो तीरंदाजी के खिलाड़ी है और इनका जिला कौन सा है? उदयपुर है। दोनों ध्यान रखना, तीरंदाजी के खिलाड़ी है लिम्बाराम और इनका जिला कौन सा है? उदयपुर जिला है इनका। आगे क्या है? विश्व कुश्ती रैंकिंग सीरीज 2022 के अंदर उनसाठ किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक हासिल किसने किया था? तो सरिता मोर ने, जो गंगानगर से। आपसे पूछ सकते हैं सरिता मोर किससे संबंधित, इनका खेल कौन सा है? तो आपको बताना है कुश्ती। सरिता मोर है वो कुश्ती से संबंधित है और उन्होंने 2022 के अंदर उनसाठ किलोग्राम भार वर्ग के अंदर स्वर्ण पदक भी हासिल किया और गंगानगर से हैं। सरिता मोर मूलतः सोनीपत हरियाणा की है, वर्तमान में गंगानगर रेलवे टीटी पद पर कार्यरत है। वैसे तो ये हरियाणा की है सोनीपत की, लेकिन वर्तमान के अंदर ये गंगानगर रेलवे में टीटी के पद पर कार्यरत है। ठीक है, आगे क्या है? लक्ष्यराज, आदिराज सिंह, पुष्पेंद्र सिंह राठौड़, ये सभी हैंडबॉल खिलाड़ी हैं जिनका हाल ही में भारत की जूनियर हैंडबॉल टीम के अंदर चयन हुआ है। ये सारे राजस्थान के हैं। लक्ष्यराज, आदि आदिराज सिंह, पुष्पेंद्र सिंह राठौड़, लक्ष्यराज, आदिराज सिंह, पुष्पेंद्र सिंह राठौड़, ये तीनों ही हैंडबॉल के खिलाड़ी है जिनका हाल ही में भारत के जूनियर हैंडबॉल के अंदर इनका चयन हुआ है। बजरंग लाल ताखर, जो सीकर के बजरंग बजरंग लाल ताखर है, उनका संबंध किस खेल से है? तो नौकायान से। ये भी इंपॉर्टेंट है, पीटीटी के एग्जाम में शायद इस बार पूछा गया था। बजरंग लाल ताखर जो सीकर से है वो किस खेल से संबंधित है? वो तो नौकायान से संबंधित है, बजरंग लाल ताखर। आगे चलते आगे क्या है, तीरंदाज श्याम सुंदर स्वामी का संबंध किस खेल से है? तो बीकानेर से है। किस जिले से है पूछा है। जो तीरंदाज श्याम सुंदर स्वामी है उनका संबंध किस जिले से है? बीकानेर से। श्याम सुंदर स्वामी का खेल कौन सा है? तो तीरंदाजी इनका खेल है। खेल और जिला दोनों याद रखना है, अगर उन्होंने कोई पदक जीता है तो वो भी आप याद कर लेना। अड़तालीसवीं राष्ट्रीय जूनियर तैराकी प्रतियोगिता, जो अड़तालीसवीं राष्ट्रीय जूनियर तैराकी प्रतियोगिता हुई थी भुवनेश्वर उड़ीसा के अंदर, वहां चार स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन थे? तो चुंग युंग चेलानी थे, जो उदयपुर से हैं। नाम चाइना जैसा लग रहा है लेकिन ये उदयपुर के हैं। युंग चेलानी जिनका नाम है ये उदयपुर के हैं। उन्होंने अड़तालीसवीं राष्ट्रीय जूनियर तैराकी प्रतियोगिता भुवनेश्वर जो उड़ीसा में हुई थी उसमें चार स्वर्ण पदक जीते थे। आगे क्या है, ओम प्रकाश मिठारवाल जो सीकर से हैं उनका संबंध किस खेल से है? तो निशानेबाजी से है। ओम प्रकाश मिठारवाल सीकर से संबंधित हैं, इनका जिला सीकर है और इनका खेल कौन सा है? निशानेबाजी इनका खेल है। आगे चलते आगे क्या है, कचनार चौधरी जो सुजानगढ़ चूरू से हैं उनका खेल कौन सा है? तो गो, गोला फेंक, गोला फेंक खेल है इनका। कचनार चौधरी जो सुजानगढ़ चूरू से हैं और उनका खेल है गोला फेंक। आगे क्या है, कचनार चौधरी ने 25वें राष्ट्रीय फेडरेशन कप सीनियर एथलेटिक्स में कांस्य पदक भी हासिल किया था। तो कचनार चौधरी उन्होंने 25वें जो राष्ट्रीय फेडरेशन कप जो सीनियर एथलेटिक्स हुआ था उसके अंदर कांस्य पदक हासिल किया है और ये कहाँ की है? सुजानगढ़ चूरू की है और इनका खेल कौन सा है? गोला फेंक। आगे क्या है, अपूर्वी चंदेला जो जयपुर से हैं, आईएसएसएफ विश्व कप 2019 में स्वर्ण पदक हासिल किया था। तो ध्यान रखना है अपूर्वी चंदेला कहाँ की है? जयपुर की है। आईएसएसएफ विश्व कप के अंदर उन्होंने 2019 में स्वर्ण पदक हासिल किया था। आगे क्या है, श्याम सुंदर का संबंध किस जिले से है? बीकानेर से है। किसके खिलाड़ी है? तीरंदाजी के खिलाड़ी। आगे क्या है, झुंझुनू के संदीप चौधरी का संबंध किस खेल से है? तो जेवेलियन थ्रो से। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। संदीप चौधरी है वो झुंझुनू से है और इनका खेल कौन सा है? ये इंपॉर्टेंट है इसके अंदर जेवेलियन थ्रो। तो संदीप चौधरी का खेल कौन सा है? जेवेलियन थ्रो। आगे चलते हैं, मोनिका पटेल जिनका भारतीय क्रिकेट टीम में चयन किया गया, इनका संबंध है पाली जिले से। आपसे पूछ सकते हैं मोनिका पटेल का खेल कौन सा है? तो क्रिकेट है, भारतीय क्रिकेट टीम में इनका चयन हुआ है और इनका संबंध पाली जिले से है। वैसे ही आपको प्रिया पूनिया के बारे में पूछ सकते हैं, प्रिया पूनिया भी क्रिकेट की खिलाड़ी। आगे चलते हैं, आगे क्या है, भावना जाट है वो राजसमंद से हैं और इनका जो खेल क्या है, कौन सी है? पैदल चाल। ये पैदल चाल के खिलाड़ी है भावना जाट राजसमंद से। अजय सिंह शेखावत झुंझुनू से, इनका संबंध वेट लिफ्टिंग से है, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। भारोत्तोलक है ये, वेट लिफ्टिंग करते हैं। अजय सिंह शेखावत झुंझुनू के हैं। पचासवीं राष्ट्रीय सीनियर हैंडबॉल प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी किन्हें चुना गया? तो सुखबीर सिंह को। सुखबीर सिंह को पचासवीं राष्ट्रीय सीनियर हैंडबॉल प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का खिताब मिला है। आगे चलते हैं, सोनल सुखवाल जो काबरा गांव राजसमंद में, इनका संबंध एथलेटिक्स यानी पैदल चाल से है, ये भी एक एथलेटिक्स है, पैदल चाल के खिलाड़ी है। सोनल सुखवाल काबरा गांव है इनका राजसमंद के अंदर, ध्यान रखना है। सोनल सुखवाल का खेल ध्यान रखना है, पैदल चाल यानी एथलेटिक्स है। ये आगे चलते हैं, अजीत सेको हनुमानगढ़ से वॉलीबॉल के खिलाड़ी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान रखना। अजीत सेको है जो हनुमानगढ़ से वॉलीबॉल के खिलाड़ी है। टोक्यो ओलंपिक खेल 2020 में राजस्थान में भाग लेने वाले खिलाड़ी कौन कौन से थे? अभी जो टोक्यो ओलंपिक खेल हुए थे 2020, उसके अंदर राजस्थान के अंदर से भाग लेने वाले खिलाड़ी कौन कौन से थे? इंपॉर्टेंट है। दिव्यांश सिंह पंवार निशानेबाजी के खिलाड़ी है, इनके खेल ध्यान रखना। दिव्यांश सिंह पंवार निशानेबाजी के खिलाड़ी है। अपूर्वी चंदेला निशानेबाजी के खिलाड़ी है।
अर्जुन लाल जाट है वो नौकायान के खिलाड़ी हैं, भावना जाट पैदल चाल के खिलाड़ी है। तो इन चार लोगों ने टोक्यो ओलंपिक खेल 2020 में राजस्थान की ओर से भाग लिया था और कोई भी पदक किसी ने हासिल नहीं किया। केवल इनके खेल याद रखना, दिव्यांश सिंह पवार निशानेबाजी से, अपूर्वी चंदेला निशानेबाजी से, अर्जुन लाल जाट नौकायान से, भावना जाट पैदल चाल से। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे क्या है, जो टोक्यो पैरा ओलंपिक हुए थे उनमें राजस्थान का क्या डिटेल रहा था वो आप मैं बताता हूँ, उसमें राजस्थान अच्छा खेला था। टोक्यो पैरा ओलंपिक खेल 2020 में भाग लेने वाले राजस्थानी खिलाड़ी कौन कौन से थे? तो अवनी लेखरा निशानेबाज थी जिन्होंने एक स्वर्ण पदक और एक कांस्य पदक जीता था। ठीक है, इंपॉर्टेंट। कृष्णा नागर बैडमिंटन के खिलाड़ी एक स्वर्ण पदक जीता था। देवेंद्र झाझड़िया वो जेवेलियन थ्रो के खिलाड़ी एक रजत पदक जीता था। तीनों खिलाड़ियों के बारे में मैंने आपको अच्छे से पढ़ा दिया। सुंदर सिंह गुजर जेवेलियन थ्रो के है, कांस्य पदक जीता था, ये भी मैंने आपको बता दिया पहले। संदीप चौधरी है वो जेवेलियन थ्रो से है, मैंने आपको बता दिया। श्याम सुंदर तीरंदाजी से, इन्होंने कोई भी पदक हासिल नहीं किया था। ठीक है, ध्यान रखना। संदीप चौधरी व श्याम सुंदर ने कोई भी पदक हासिल नहीं किया था, इन दोनों ने कोई भी पदक नहीं जीता था, लेकिन इनके खेल याद रखना, संदीप चौधरी का जेवेलियन थ्रो है, श्याम सुंदर का तीरंदाजी है। ठीक है, आगे चलते हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 से किन किन खिलाड़ियों को सम्मानित किया, ये इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको याद करोगे। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 से सम्मानित खिलाड़ी कौन कौन से हैं? मिताली राज आपको पता है क्रिकेट की खिलाड़ी है। कृष्णा नागर के बारे में मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अवनी अवनी लेखरा के बारे में आप जानते हो, शुरुआत में क्लास इसी से की थी अपन ने। राजस्थान खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में की गई। सर्वप्रथम ये किसे दिया गया? तो ये लिम्बाराम को दिया गया था। सर्वप्रथम ये लिम्बाराम को दिया गया था। राजस्थान खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब की गई? उन्नीस सौ चौरानवे में की गई। और सर्वप्रथम ये किसको दिया गया? तो ये लिम्बाराम जी को दिया गया। आगे चलते हैं, राष्ट्रमंडल खेल हुए थे बर्मिंघम में, उसके अंदर कौन कौन से राजस्थान के खिलाड़ी थे? तो राष्ट्रमंडल खेल 2022 में बर्मिंघम में जो हुए थे उसमें भाग लेने वाले राजस्थान के खिलाड़ी कौन से हैं? एक तो मंजू बाला है, एक भावना जाट है और एक अजय सिंह है। ये तीनों खिलाड़ी है और इन तीनों खिलाड़ियों ने भी कोई भी पदक नहीं जीता था। तो ध्यान रखना, ये तीनों खिलाड़ियों का नाम ध्यान रखना। राष्ट्रमंडल खेल हुए थे 2022 के अंदर, उसमें राजस्थान की ओर से मंजू बाला, भावना जाट और अजय सिंह ने हिस्सा लिया था। ठीक है, ये थे राजस्थान के खेल और खिलाड़ी। कौन सा खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है, उसने कौन से पदक जीते हैं और कौन से जिले से संबंधित है, सारे खिलाड़ी मैंने आपको एक साथ करवा दिया। अब जगह जगह स्पोर्ट्स पढ़ने की जरूरत नहीं है। खिलाड़ियों से क्वेश्चन आया तो अपनी इस क्लास में से बाहर नहीं जाएगा। बस आप अपना प्यार और सपोर्ट कम देते हो। मैं आपसे वापस एक बार हम्बल रिक्वेस्ट करता हूँ, आप पूरा वीडियो देखते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, वीडियो को लाइक नहीं करते हो, अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं करते हो और कमेंट नहीं करते हो, जिससे मैं डिमोटिवेट होता हूँ। मैं आपको लिए बहुत शानदार शानदार कंटेंट लाने की कोशिश करता हूँ, इसलिए आप मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप GK tips by Mahendra Bugaliya family को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो पर कमेंट करें, बेल वाला आइकन दबा देना जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ये सारे काम करोगे तो मुझे मोटिवेशन मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं फिर किसी नई क्लास के साथ, तब तक के लिए अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। टेक केयर, जय हिंद।